कोटा के हिस्ट्री शीटर देवा गुर्जर उर्फ देवा डॉन की हथियारबंद बदमाशों ने हत्या कर दी थी। हत्याकांड से क्षेत्र में दहशत का माहौल बना हुआ है। गैंगवार में मारे गए देवा गुर्जर की निजी और सोशल मीडिया लाइफ भी दिलचस्प है। उसने दो शादियां की थी और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हमेशा एक्टिव रहता था। सोशल मीडिया पर उसके करीब दो लाख फॉलोअर्स हैं। देवा रेगुलर स्टंट से लेकर मारपीट के वीडियो शेयर करता था। देवा गुर्जर को डॉन वाली लाइफ स्टाइल बेहद पसंद थी। जहां भी जाता था साथ में काफिला लेकर निकलता था। इलाके में लोग उसको नमस्कार करते थे। देवा डॉन के पास करीब 50 से ज्यादा लोगों की टीम थी। सोशल मीडिया पर देवा डॉन के नाम से फैन पेज भी बना रखा है। देवा अपने साथ एक कैमरामैन भी रखता था। लूटपाट, अवैध वसूली और मारपीट का देवा गुर्जर पर कोटा के आरकेपुरम थाने में मामले दर्ज हैं। चित्तौड़गढ़ के कई थाना क्षेत्रों में भी कई मामले उसके खिलाफ दर्ज बताए गए हैं। तूती बुलवाने के लिए देवा खुद की दहशत वाली शॉर्ट मूवी भी बनाता था। सोशल मीडिया पर पॉपुलर देवा गुर्जर की आठ बेटी और एक बेटा है। देवा दोनों पत्नियों कालीबाई और इंदिराबाई के साथ एक ही घर में रहता था। पहली शादी से आठ बेटियां हुई, लड़का नहीं होने के कारण उसने दूसरी शादी कर ली। दूसरी पत्नी से उसे एक लड़का हुआ। देवा दोनों पत्नियों के साथ के वीडियो और रील्स भी सोशल मीडिया पर शेयर करता रहता था। देवा ने कई बार साथ में शॉपिंग और करवा चौथ पूजा के वीडियो भी शेयर किए। देवा गुर्जर ने 10 दिन पहले ही हत्या का अंदेशा जताते हुए कोटा के आरकेपुरम थाने में शिकायत दर्ज दी। देवा गुर्जर ने बताया कि रावत भाटा प्लांट में लेबर सप्लाई का काम करता है। 23 मार्च को आधा दर्जन लोगों ने मोबाइल पर कॉल करके प्लांट में ठेका ना लेने और जान से मारने की धमकी दी थी। उसने बातचीत की ऑडियो रिकॉर्डिंग मोबाइल फोन में होने की बात भी कही थी। धमकी देने वाले आरोपियों में से एक को हत्या का दोषी भी बताया गया है। आरोपी 10 लाख रुपए की डिमांड कर रहा था। बताया गया है कि हमला करने वाला देवा गुर्जर का दोस्त था। कुछ महीनों से आपसी लड़ाई में हत्या की वारदात हुई। साल 2015 में देवा गुर्जर से तीन अन्य लोगों ने कैलाश धाकड़ से दिन दहाड़े मारपीट की थी। कैलाश धाकड़ कोर्ट में पेशी पर गवाही देने आ रहा था। घटना रावतभाटा हाट चौक बाजार की थी। बेरहमी से मारपीट में युवक के दोनों पैर कई जगह से तोड़ दिए गए थे। मारपीट का वीडियो रावतभाटा में सोशल मीडिया पर शेयर किया गया था। वीडियो वायरल होने के समय देवा ने दहशत पैदा की और धमकी दी थी। उसके खिलाफ गवाही देने वालों का यही अंजाम होगा। पुलिस ने सभी आरोपियों के खिलाफ जानलेवा हमले सहित अन्य धाराओं में मामला दर्ज किया था।
Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.